नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस खास प्रोग्राम में। मैं विनीत राय आज आप लोगों को बताऊंगा महाभारत की कुछ ऐसी प्रेम कहानियों के बारे में जिनको आपने शायद ही कहीं पढ़ा, देखा या फिर सुना होगा। आप लोगों ने तो महाभारत की कथा पढ़ी और सुनी भी होगी और उसमें से बहुत सी प्रेम कहानियों के बारे में देखा और जाना भी होगा। वैसे महाभारत में प्यार की बहुत सी कहानियां हैं, जबकि उन कहानियों में से कुछ तो बहुत मशहूर हैं जो ज़्यादातर लोगों को पता होगा, लेकिन वहीं कुछ कहानियां ऐसी हैं जिसके बारे में ज़्यादातर लोग नहीं जानते होंगे। तो आज हम आपको अपने इस प्रोग्राम में महाभारत की कुछ ऐसी ही प्रेम कहानियों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं। तो चलिए बताते हैं आपको अपने इस रिपोर्ट में।
आप लोगों ने महाभारत की कथा सुनी भी है और पढ़ी भी है, जिसको हम बहुत सारी प्रेम कहानियां पढ़ने को मिलती हैं। उसमें से कुछ प्रसिद्ध हैं जो हम सब जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसी भी प्रेम कहानियां हैं जिनके बारे में ज़्यादा लोग नहीं जानते। तो चलिए आज हम आपको उन प्रेम कहानियों के बारे में बताते हैं। महाभारत की प्रेम कहानियां। इस फहरिस्त में सबसे पहली लिस्ट है कृष्ण और उनकी 16,108 पत्नियों के बारे में। महाभारत की रचना करने वाले भगवान श्री कृष्ण के 16,108 में से 16,000 रानियों को श्री कृष्ण का प्यार पाने के लिए ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा था और उन्होंने पुनर्जन्म लिया और श्री कृष्ण के साथ विवाह किया। हम आपको बता दें कि श्री कृष्ण ऐसे व्यक्ति थे जिनके पास एक ऐसी शक्ति थी कि वो एक ही समय में 16,000 रानियों के साथ समय बिता सकते थे। इस फहरिस्त में दूसरी प्रेम कहानी है द्रौपदी और पांडवों के बीच। द्रौपदी की शादी अर्जुन के साथ साथ बाकी पांडव भाइयों के साथ भी की गई थी और द्रौपदी ने अपना वचन निभाते हुए सभी भाइयों के साथ न्याय किया और उन पर विश्वास भी किया। इसी न्याय और विश्वास के चलते द्रौपदी ने पांचों पांडवों के साथ सुखी जीवन कराया, सबके साथ अपनी पत्नी धर्म भी निभाया।
तीसरी प्रेम कहानी महाभारत की गांधारी और धृतराष्ट्र के बीच थी। गांधारी को विवाह से पहले इस बात का पता नहीं था कि उनके पति धृतराष्ट्र दृष्टिहीन हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें अपने पति के दृष्टिहीन होने के बारे में पता चला तो उन्होंने खुद अपने पति जैसी जिंदगी बिताने के लिए खुद की आंखों पर पट्टी बांध ली और आंखें होते हुए भी उन्होंने जिंदगी भर अपने आप को दृष्टिहीन बनाए रखा। इस फहरिस्त में चौथी प्रेम कहानी है अर्जुन और उलूपी। हम सब ये जानते हैं कि अर्जुन का विवाह द्रौपदी के साथ हुआ था, लेकिन उलूपी नागा राजकुमारी थी और उसका दिल अर्जुन पर आ गया था। उन्होंने अर्जुन का अपहरण करके उनसे शादी कर ली थी, लेकिन जब उन्हें पता चला कि वो पहले से शादीशुदा हैं तो उन्होंने अर्जुन को छोड़ दिया और उनको साथ ही में एक वरदान दिया कि उन्हें पानी में कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। इस फहरिस्त में पांचवी love story है रुक्मणी और श्री कृष्ण की। हमने हमेशा ही श्री कृष्ण और राधा की प्रेम कहानियां सुनी हैं, लेकिन कहते हैं कि श्री कृष्ण ने रुक्मणी का अपहरण करके उनसे शादी की थी। हालांकि रुक्मणी भी श्री कृष्ण से काफी प्रेम करती थी। इस फहरिस्त में छठी प्रेम कहानी है अर्जुन और चित्रांगदा। मणिपुर की बहुत ही सुंदर राजकुमारी चित्रांगदा थी, जिस पर अर्जुन का दिल आ गया था और उन्होंने उनके पिता चित्रवाहन से उनके हाथ मांगा, लेकिन चित्रवाहन ने एक शर्त रखी और उन्होंने कहा कि चित्रांगदा का जो भी पुत्र होगा उसे मणिपुर लाया जाएगा और वो यहाँ राज करेगा। अर्जुन इस बात से राजी हो गए और जब अर्जुन का पुत्र पैदा हुआ तो उस समय अर्जुन को अपने भाइयों के साथ इंद्रप्रस्थ जाना था, इसलिए उन्होंने चित्रांगदा और उसके पुत्र को वहीं छोड़ दिया। और चित्रवाहन की मृत्यु के बाद चित्रांगदा के पुत्र ने ही मणिपुर पर शासन किया था। इस फहरिस्त में सातवीं प्रेम कहानी है अर्जुन और सुभद्रा की। सुभद्रा के भाई गदा और अर्जुन दोनों ने गुरु द्रोणाचार्य के पास एक ही साथ शिक्षा ली थी। जब अर्जुन द्वारका में अपने मित्र कृष्ण से मिलने गए तो उन्होंने सुभद्रा से अपने महल में बुला लिया और उन दोनों में प्यार हो गया। श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि वो सुभद्रा का अपहरण कर ले और उनसे विवाह कर लें। अर्जुन ने वैसा ही किया और जब सुभद्रा द्रौपदी के पास गई तो उसने तुरंत उसे अपने विवाह के बारे में नहीं बताया, लेकिन जब उससे घुल मिल गई तो उन्होंने अर्जुन और उसके विवाह के बारे में द्रौपदी को बताया और द्रौपदी ने उसे स्वीकार भी कर लिया। इस फहरिस्त में आठवीं प्रेम कहानी है हिडिंबा और भीम की। कुंती पुत्र भीम के प्रेम कहानी में हिडिंबा पड़ गई थी और इस प्रेम ने हिडिंबा को बदल डाला था, क्योंकि हिडिंबा पहले नरभक्षी थी। जैसे ही दोनों की शादी हुई कुछ ही दिन साथ में रहे और भीम ने उन्हें छोड़ दिया। हिडिंबा को एक पुत्र हुआ जिसका नाम घटोत्कच रखा गया। हिडिंबा ने उस पुत्र को बिना किसी पश्चाताप के अकेले ही पाल पोस कर बड़ा किया और बाद में ये पुत्र महाभारत की लड़ाई में भीम के बहुत काम आया था।
इस फहरिस्त में 9वीं प्रेम कहानी है सरस्वती और ऋषि पाराशर की। ऋषि पाराशर मशहूर होने के साथ साथ यौगिक शक्तियों के मालिक भी थे और उन्होंने एक मछुआरे की पुत्री सत्यवती से प्रेम भी हो गया था। सत्यवती लोगों को यमुना पार करवाती थी और जब वो एक दिन ऋषि पाराशर को यमुना पार करवा रही थी तो ऋषि को सत्यवती से प्रेम हो गया और उन्होंने सत्यवती को कहा कि उन दोनों की रचना अनैतिक संबंध में से एक संतान पैदा करने के लिए की गई है। इस फहरिस्त में 10वीं प्रेम कहानी सत्यवती और शांतनु की थी। ऋषि के वरदान से सत्यवती के पास से मछली की नहीं बल्कि एक ऐसी खुशबू आती थी जो कि 9 मील दूर से ही पता लग जाती थी। शांतनु को इस खुशबू ने आकर्षित कर दिया और उन्होंने इस खुशबू का पीछा किया तो उन्होंने सत्यवती को नाव में पाया। उन्होंने सत्यवती से कहा कि वो उसको नदी पार करवा दे और जब वो नदी पार कराई गई तो उन्होंने दोबारा विनती की कि वो उसको इसके पार ले जाएं। इस तरह करते करते 3-4 दिन बीत गए और बाद में शांतनु ने सत्यवती से विवाह कर लिया।
महाभारत में रिश्तों को लेकर बहुत ही पेच हैं। जहां एक तरफ बहुपत्नी हैं, वहीं दूसरी तरफ बहुपति भी हैं। कहीं किसी के साथ जबरदस्ती शादी की जा रही है तो वहीं कहीं किसी का हरण किया जा रहा था। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी इनके बीच में प्यार के फूल भी खिले थे। महाभारत में यूं तो बहुत सी प्रेम कहानियां थीं, लेकिन हमने आपको उनमें से कुछ ऐसी प्रेम कहानियों के बारे में बताया जिनके बारे में शायद बहुत कम ही लोग जानते होंगे। तो आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे अपने अगले प्रोग्राम के साथ कुछ ऐसी ही रोचक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Next9 Spiritual. नमस्कार।
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।
अगर आप बनाना चाहते हैं मीडिया में अपना सफल भविष्य, तो आपके पास है 15 अगस्त से पत्रकार बनने का सुनहरा मौका। कमजोर छात्रों की बड़ी ताकत, सिर्फ 6 महीने में लें असल मीडिया की ट्रेनिंग। हमारा लक्ष्य हर छात्र बने सबसे बेहतर। दिल्ली में पहली बार नेक्स्ट 9 मीडिया स्कूल, जो हिंदी भाषा में सिखाएगा पत्रकारिता की तमाम बारीकियां। Log on to our website www.next9mediaschool.com।